नमस्कार छात्रों, Desirepoint के एक नए Video Lecture में मैं इसके सर हिंदी विषय के साथ आप सभी का स्वागत करता हूँ, जिसमें आज हम देखेंगे हिंदी गद्य के अंतर्गत आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय, जो गद्यांश में आपके जीवन परिचय पूछे जाते हैं आपकी परीक्षा में, उसमें से ये रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय देखिए। हिंदी साहित्य के शुक्ल युग के प्रतिनिधि लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म सन अठारह ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित चंद्रबली शुक्ल था। शुक्ल जी हाई स्कूल की परीक्षा मिर्जापुर तथा इंटर की परीक्षा इलाहाबाद में उत्तीर्ण किया। इन्होंने मिर्जापुर के न्यायालय में नौकरी कर ली और बहुत जल्दी नौकरी छोड़ दी और चित्रकला के अध्यापक हुए। बाद में इनकी नियुक्ति काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रधानाध्यापक के पद पर हुई, हो गई तथा श्याम सुंदर दास के अवकाश के बाद शुक्ल जी हिंदी विभाग के अध्यक्ष हुए और इसी पद पर कार्य करते हुए 1941 ईस्वी में शुक्ल जी स्वर्ग को सिधार गए। साहित्यिक परिचय। हिंदी साहित्य के मूर्धन्य श्रेष्ठ साहित्यकार, निष्पक्ष साहित्यकार तथा महान शैलीकार, युग प्रवर्तक थे। शुक्ल जी ने निबंध को एक नया रूप प्रदान किया। इनकी विद्वता के कारण ही हिंदी शब्द सागर के संपादन में सहयोग के लिए बुलाए गए। इन्होंने 19 वर्णों तक 19 वर्षों तक काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका का संपादन भी किया। इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिख करके इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किया। इनकी रचनाएं निम्न हैं। सबसे पहले निबंध संग्रह में चिंतामणि भाग एक और भाग दो तथा विचार वीथी विचार वीथी इतिहास में हिंदी साहित्य का इतिहास, आलोचना में सूरदास तथा रस मीमांसा, सूरदास तथा रस मीमांसा त्रिवेणी पर इन्होंने आलोचना लिखी। संपादन में जायसी ग्रंथावली, तुलसी ग्रंथावली, भ्रमर गीत, सार, काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका का संपादन किया। भाषा शैली में शुक्ल जी की भाषा संस्कृत निष्ठ शुद्ध तथा परिमार्जित खड़ी बोली है। कहीं कहीं पर आवश्यकता अनुसार उर्दू, फारसी तथा अंग्रेजी के शब्दों के प्रयोग भी देखने को मिलते हैं। इनकी शैली अवसर अनुसार वर्णनात्मक, विवेचनात्मक, भावात्मक तथा हास्य व्यंग प्रधान शैली का प्रयोग किया है। तो इस प्रकार से ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय, उनकी रचनाएं, उनकी भाषा शैली थी। तो अब फिर मिलेंगे हम एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।